दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज़ में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों मुझे हटाकर पंजाब के सीएम बनना चाहते हैं नवजोत सिंह सिद्धू। जी हाँ दोस्तों, पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा है कि ऐसा लगता है कि नवजोत सिंह सिद्धू मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं और मुझे हटाना चाहते हैं, जो कि उनका बिजनेस है। अमरिंदर सिंह ने समाचार एजेंसी एएनआई से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में चंडीगढ़ सीट से नवजोत सिंह सिद्धू की पत्नी नवजोत सिंह कौर को टिकट नहीं मिलने पर पिछले कुछ समय से पंजाब सरकार में मंत्री रहे नवजोत सिंह सिद्धू और मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के बीच शांति युद्ध जैसी स्थिति बनी हुई है। आपको बता दें कि समाचार एजेंसी एएनआई से बातचीत करते हुए मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा है कि नवजोत सिंह सिद्धू के साथ उनकी लड़ाई जैसी कोई बात ही नहीं हुई है। अगर वे महत्वाकांक्षी है तो यह ठीक है, लोगों की उनकी महत्वाकांक्षाएं होती है। मैं सिद्धू को बचपन से जानता हूं, मेरा उनसे कोई मतभेद नहीं है। वह शायद मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं और मेरी जगह लेना चाहते हैं, यही उनका व्यवसाय है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है डोनाल्ड ट्रंप की खुली चेतावनी, हमसे युद्ध किया तो ईरान को आधिकारिक रूप से समाप्त कर दूंगा। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को लेकर के खुली चेतावनी दे दी है। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के खुली चेतावनी तौर पर उन्होंने कहा है कि अगर ईरान लड़ना चाहता है तो यह उसका आधिकारिक रूप से अंत होगा। ट्रंप ने कहा है कि कभी भी अमेरिका खुली चुनौती नहीं देता है। दरअसल अमेरिका ने ईरान के खिलाफ फारस की खाड़ी में अपना सबसे बड़ा विमान वाहक पोत यूएसए अब्राहम लिंकन भेज दिया है। इसके बाद से अमेरिका और ईरान के बीच तनाव काफी बढ़ गया है। आपको बता दें कि ओबामा सरकार ने ईरान के साथ परमाणु डील की थी, जिसे डोनाल्ड ट्रंप की सरकार ने 2015 में खत्म कर दिया था। ट्रंप ने इस फैसले के बाद ईरान पर एक बार फिर से सख्त पाबंदियां लागू कर दी है। इस प्रतिबंध की वजह से ईरान की अर्थव्यवस्था एक बार फिर से चरमरा गई है, जिसके चलते भारत, चीन, पाकिस्तान समेत तमाम देशों को तेल के आयात में मिल रही छूट समाप्त हो गई है। अमेरिका द्वारा लगाए गए प्रतिबंध के बाद जिस तरीके से विमान वाहक पोत को तैनात किया गया है, उसके खिलाफ ईरान की ओर से बड़ा बयान आया था, जिसके बाद ट्रंप ने ईरान को खुली चेतावनी दे डाली। ईरान के Islamic Revolutionary Guard of Corps के डिप्टी कमांडर सहेल जोहर ने स्पष्ट किया है कि हमारे पास दूर तक मार करने वाली मिसाइल है, जो कि अमेरिका के युद्धपोत को आसानी से खाड़ी के देशों में मार गिराएगा। उन्होंने कहा है कि अमेरिका युद्ध के लिए झेल सकता है, क्योंकि वह सामाजिक और मानव संसाधन के लिहाजे से बुरी तरीके से दौर का सामना कर रहा है। लेकिन ईरान की ओर से आए बयान पर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को खुली चेतावनी दे डाली है, अगर अमेरिका से लड़ाई की सोच तो ईरान आधिकारिक रूप से खत्म हो जाएगा। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, एनडीए 300 पार, बीजेपी बोली लोगों ने प्रधानमंत्री मोदी के अच्छे प्रशासन को पुरस्कार दिया है। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2019 का अंतिम चरण रविवार को खत्म होते ही जारी विभिन्न एग्जिट पोल के रुझानों में विपक्षी पार्टियों को झटका लगा है।
इस एग्जिट पोल के मुताबिक 2019 में एक बार फिर से मोदी सरकार बनने जा रही है। एग्जिट पोल पर भारतीय जनता पार्टी की उत्साहित प्रक्रिया दी गई है और कहा गया है कि इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के पक्ष में माहौल को पता चलता है। अभी तक जिन चैनल में 543 सीटों के रुझान पेश किए हैं, उनके आधार पर जी News के महा एग्जिट पोल के मुताबिक बीजेपी के नेतृत्व में एनडीए को 308 सीटें मिलने का अनुमान है। यूपीए को 117 और अन्य के खाते में 117 मिलने के अनुमान बताए जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि अलग अलग चैनल और अलग अलग एजेंसियां एग्जिट पोल के बारे में क्या बताती है। दोस्तों, एबीपी नीलसन के अनुसार एनडीए को दो सौ सड़सठ सीटें और यूपीए को एक सौ सत्ताईस और अन्य के खाते में 148 सीटें। आज तक एक्सिस के अनुसार एनडीए को तीन सौ उनचालीस से लेकर के तीन सौ पैंसठ तक, यूपीए को सतहत्तर से लेकर के एक सौ आठ तक और वहीं अन्य के खाते में सत्तर से लेकर के पंचानवे के बीच बताया जा रहा है। बात करें News 18 आईपीएसओएस के अनुसार तो एनडीए को 336 से लेकर के तीन सौ चौवन तक, यूपीए को छियासठ से लेकर के बिरासी तक और अन्य के खाते में 123 से लेकर के 124 तक। News 24 चैनल के अनुसार एनडीए को 350, यूपीए को पंचानवे और अन्य के खाते में संतानवे बताया जा रहा है। बात करें रिपब्लिक सी वोटर की तो एनडीए को 128, यूपीए को 127 और अन्य के खाते में 125 बताया जा रहा है। टाइम now VMR के अनुसार एनडीए को 306, यूपीए को 132 और अन्य के खाते में 104 बताया जा रहा है। बात करें News एक्स इंडिया News के अनुसार तो एनडीए को दो यूपीए को एक और अन्य के खाते में 135 बताया जा रहा है। इंडिया टीवी सीएनएक्स के अनुसार बात करें तो एनडीए को 300 और यूपीए को 120 और अन्य के खाते में 122 बताया जा रहा है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि भाजपा के प्रवक्ता जीवीएल नरसिम्हा राव ने कहा था कि लोगों ने मोदी के अच्छे प्रशासन को पुरस्कार दिया है। उन्होंने कहा है कि एग्जिट पोल से नरेंद्र मोदी के नेतृत्व के लिए बेहद सकारात्मक मतदान होने के स्पष्ट संकेत मिलते हैं। प्रधानमंत्री मोदी के अतुल्य समर्पण को देश की सेवा की है। लोग अच्छे प्रशासन को पुरस्कार दे रहे हैं। यह एक बार फिर से उत्साहजनक जनमत से साबित हुआ है। यह बुराइयां करने वाले उस विपक्ष को तमाचा लगा है जो आधारहीन आरोप लगाते हैं और झूठा बोलते हैं। आपको बता दें कि कांग्रेस के शशि थरूर ने दावा किया है कि एग्जिट पोल गलत होते हैं। उन्होंने यह भी बात कही और साबित किया कि ऑस्ट्रेलिया के चुनाव का हवाला देते हुए उन्होंने यह एग्जिट पोल को गलत बताया है। जी हां दोस्तों, यह वीडियो मैंने आपको पिछले बार में आपको इस वीडियो में आपको बताया था। दोस्तों, बात करते हैं कांग्रेस की सहयोगी पार्टी को नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि सारे एग्जिट पोल गलत नहीं हो सकते हैं। उन्होंने कहा है कि सारे एग्जिट पोल गलत नहीं हो सकते हैं। यह टीवी बंद करने, सोशल मीडिया में लॉग आउट करने का समय है तथा यह देखना है कि क्या 23 मई के बाद दुनिया अच्छी दूरी पर अभी भी घूम रही है। कांग्रेस के प्रवक्ता संजय झा ने कहा है कि शांत मतदाता ही तेईस मई को राजा साबित करेंगे। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, एग्जिट पोल के बाद एनडीए में हलचल शुरू, 21 मई को होगी बैठक। जी हाँ दोस्तों, एग्जिट पोल के नतीजों के बाद एनडीए दल में प्रमुख नेता बैठक कर सरकार की रणनीति तैयार कर सकते हैं। 2019 लोकसभा चुनाव के सातवें चरण के मतदान खत्म होते ही एग्जिट पोल आ गए।
इस एग्जिट पोल में एनडीए की सरकार बनने की ज्यादा संभावना दिख रही है। सियासी सूबे में एक बार फिर से हलचल शुरू हो गई है। एनडीए के प्रमुख नेता 21 मई को बैठक करेंगे। इस बैठक के लिए सभी को दिल्ली बुलाया गया है। जानकारी के मुताबिक बता दें कि 23 मई को आने वाले नतीजे के मद्देनजर आगे की रणनीति तय करने की साथ ही सरकार बनाने की दिशा में क्या कदम होनी चाहिए, इस पर फैसले की जाएगी। विपक्ष लगातार एनडीए को सत्ता से बाहर करने की कोशिश में लगा हुआ है। जानकारी के मुताबिक बता दें कि 22 विपक्षी दल 21 मई को दिल्ली में मिलने वाले हैं। इसमें वे गठबंधन के बारे में चर्चा करेंगे। दक्षिण भारत के नेता जिसमें से चंद्रबाबू नायडू, चंद्रशेखर राव, एच डी कुमारस्वामी और पिनाई विनय रमन शामिल हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, साध्वी प्रज्ञा को पार्टी से बाहर निकालने पर विचार करे बीजेपी। जी हां दोस्तों, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने साध्वी प्रज्ञा ठाकुर को पार्टी से बाहर निकालने की अपील की है। इसके साथ ही नीतीश कुमार ने कहा है कि गांधी जी पर साध्वी के बयान को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हालांकि नीतीश कुमार ने इसे बीजेपी की अंदरूनी मामला बताया है। आपको बता दें कि बीजेपी के साथ गठबंधन में शामिल नीतीश कुमार ने कहा है कि साध्वी प्रज्ञा को ऐसे बयान के लिए उन्हें पार्टी से बाहर निकालने पर विचार करना चाहिए। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि यह बीजेपी का अंदरूनी मामला है, लेकिन इस तरीके से बयान के लिए उन्हें पार्टी से निकालने पर विचार करना चाहिए। उसके साथ ही उन्होंने लोकसभा की अवधि को लेकर के कहा है कि इतने लंबे वक्त इलेक्शन नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि लंबे चरणों में चुनाव नहीं होने चाहिए। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दुनिया का सबसे बड़ा मतदान केंद्र समुद्र तल से पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फीट ऊंचा है। जी हाँ दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र तासीगंग गांव है। लोकसभा चुनाव के आखिरी और सातवें चरण में यहां मतदान हो चुका है। रविवार को मतदान शुरू होने से पहले दो घंटे में कुछ ही समय में तिरपन प्रतिशत मतदान हो चुके थे। राज्य के निर्वाचन अधिकारी ने इसकी जानकारी दी है और उन्होंने बताया है कि मतदान केंद्र पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फीट ऊंचाई पर स्थित है। राज्य के सहायक मुख्य निर्वाचन अधिकारी हसम्बल लाम धीगमा ने बताया है कि लाहौल स्पीति जिले में तासीगंग मतदान केंद्र पर उनचास पंजीकृत मतदाता हैं। उन्होंने कहा है कि सुबह सात बजे से मतदान शुरू हुई, जब तापमान जमाव बिंदु से नीचे था। मतदाता कड़कड़ाती ठंड में अपनी पारंपरिक परिधानों में मतदान केंद्र पर गए। उन्होंने बताया कि सुबह नौ बजे तक तिरपन फीसदी मतदान हो चुका था। मतदान केंद्र का पंजीकृत जो यहाँ पे मतदाता है वो है उनचास मतदाताओं में उनतीस पुरुष और बीस महिलाएं हैं। पहले इस क्षेत्र में पोलिंग बूथ कम ऊंचाई वाले सामुदायिक भवन में था, मगर बारिश में सामुदायिक भवन में बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त होने के कारण पहली बार टसीगंग में राजकीय प्राथमिक स्कूल भवन में मतदान किया गया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, विपक्षी दलों में गठबंधन की कोशिश तेज। चंद्रबाबू नायडू ने राहुल गांधी और शरद पवार से दूसरे दौर की बातचीत की। जी हां दोस्तों, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री और तपेदा प्रमुख एन चंद्रबाबू नायडू ने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और रपांक प्रमुख शरद पवार से समेत कई बड़े नेताओं की दूसरी दौर की बातचीत की है। इस बातचीत का मकसद केंद्र में गैर भाजपा सरकार के गठन के लिए समर्थन जुटाना है।
इससे पहले चंद्रबाबू नायडू ने दिल्ली में आए थे और उन्होंने राहुल पवार और लोकतांत्रिक जनता दल के नेता शरद पवार और भाजपा के नेताओं से मुलाकात की थी। आपको बता दें कि इसके बाद लखनऊ पहुंचे और जहां उन्होंने सपा प्रमुख अखिलेश यादव और बसपा सुप्रीमो मायावती से मुलाकात की। रविवार की मुलाकात इसीलिए अहम मानी जा रही है क्योंकि चंद्रबाबू नायडू ने सपा और बसपा प्रमुखों से मुलाकात करने के बाद राहुल और पवार को से दोबारा मुलाकात की है। सपा प्रमुख और बसपा अभी तक खुलकर विपक्षी गठबंधन के बारे में नहीं आए हैं। चंद्रबाबू नायडू प्रयास इसीलिए कर रहे हैं ताकि राजग में बहुमत के आंकड़े तक नहीं पहुंचने की सूरत में गैर राजग दलों में एक मंच पर लाकर के अगली सरकार के गठन का दावा पेश किया जा सके। तपेदा प्रमुख एन चंद्रबाबू नायडू इससे पहले भी विपक्ष के विभिन्न नेताओं के साथ कई दौर की बातचीत कर चुके हैं। इसमें तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो ममता बनर्जी, आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल और माकपा के महासचिव सीताराम चेचुरी से मुलाकात की थी। चंद्रबाबू नायडू की तपेदा भी इससे पहले राजग का हिस्सा थी, लेकिन कुछ महीने पहले उनके गठबंधन छोड़ दिया था। कांग्रेस और अन्य विपक्षी दलों को अगली सरकार बनाने पर पूरा भरोसा है।